आगे तो रावण का क्या बैक्रोंड है मतलब हाव वास हिस चाइड़् हुड आग ने पढ़ा तो ति रावण का बच्पन कैसा था कि वो ऐसा बना और उसके ममी पापा कॉन थे उसका क्या बैग्राउंड था? थांक्स, थांक्स पर आसकिंग वरुन, आक्टली इसके बारे में भी काफी लोगों को बहुत कन्फूजिन है और आक्टली बहुत लोग तो उस पर लड़ने पर आ जाते हैं, अगर आप बात करो के रावन इसा था या वैसा था या उसका बच्पन कैसा था एक हमारी कंट्री में अनपोचनेटली कुछ लोग ऐसे हैं जो इसको पोलिटिकल नेचर भी ते देते हैं काफी लोगों को लगता है कि रावन एक साउथ हिंडियन किंग था एक द्राविडियन किंग था और राम जी एक नौथ हिंडियन किंग थे और उनकी पोलिटिकल लड़ाई थी पर अगर आप स्टोरी सुनोगे या पढ़ोगे वालमी की रमायन में पहले मैं आपको आपने कुबेर का नाम सुना होगा चुद्धन के देवता है कुबेर is a step brother of Ravan और विश्रवस रिशी जो है वो बहुत पहुँचे हुए रिशी थे और उनको देखके एक राक्षस जो थे उन्होंने decide किया कि हमें भी ऐसी हमें ऐसे एक strong रिशी के साथ relation बनाना चाहिए और उन्हें अपनी बेटी कहकिसी को उनके पास भेजा शादी करने के लिए विश्रवस जो की अल्रेडी मैरेड थे उनका बेटा था कुबेर और वो कुबेर अल्रेडी लॉर्ड अफ दे रिचस बनाया जा चुका था यूंकि he was a very honest person तो ब्रह्मा जी और उनके जो दादा थे पुलस थे उन्होंने खुश होके उनको धन का देता बनने की उपाधी दी और वो राक्षसों और यक्षों दोनों के लीडर्स बनाय गए थे कुबेर ठीक है तो यह एक बैग्राउंड है अब विश्रवस के पास कैकिशी गए और उन्होंने बोला कैकिशी या कैकिशी अलग तरह से उनका प्रणाउंस किया जाता है तो कैकिसी ने उनको सॉट अफ सेड्यूस किया विश्रवस को और उन्होंने बोला कि मुझे आपसे पुत्र चाहिए और वो जो उनके बच्चे थे उनमें था रावन, कुंकरन, विभीशन, शूपनगा और रावन की जो डिस्क्रिप्शन है कि वो पैदा ही हुआ था दस सर के साथ उसके दस सर थे और बीस हाथ थे तो इमाजिन ऐसा वालमी की रावायन उनके दिस्क्रिप्शन है तो लोग जो इंटर्प्रेटेशन देते हैं कि रावन के दस सरों का मतलब यह है अक्चलि उसके दस सर नहीं थे यह सारी अलग अलग चीजें दर्शाता है अहंकार, ग्रीड, यह वो वगेरा और वालमी की रावायन में उनको उसका नाम दस सर वाला, रावन उनका नाम बहुत बाद में पढ़ता है तो दस सर है और ऐसे रावन का जन्म हुआ और वालमी की रावायन में हमें जगा नहीं बताई गई कि वो कहां पैदा हुए थे पर वो विश्रवस की आश्रम में हु महाभारत में भी रमायन की स्टोरी बताई जाती है उधिश्टिर को जिसको हम रामुपाख्यां कहते है और उस स्टोरी में एक जगा मेंशन किया गया है कि विश्रवस का आश्रम आनर्त किंडम में था और अनर्त किंडम जो है अगर आप गूगल करोगे आपको पता चलेगा अनर्त किंडम वॉस इन दी नौथ अफ कुजरात ओके तो जो कच वाला एरिया है और जो नौध कुजरात का एरिया है वो अनर्त किंडम होता था So Ravan का जो जन्म हुआ महा भारत के एक version के हिसाब से, story के version के हिसाब से विष्रवाद के आश्रम में हुआ जो कि अनर्थ में रहते थे एक और जगा पे, story में एक जगा mention है Ravan और उनके भाई बहन गंधमादन परवत पे बड़े हुए और गंतमादन परवत है माल्य में है तो दूर दूर तक रावन का साउथ इंडिया से कोई लेना देना नहीं था तो काफी लोग जो यह पॉलिटिकल पॉइंट बनाते हैं कि रावन इंक रावीडियन राजा थे वो उन्होंने कभी scriptures पड़े नहीं है शायद और I think it is very wrong to interpret scriptures in a in such a twisted way और दूसरी चीज़ में बताना चाहता तो उनका जो बचपन था बचपन से ही उनको कहती सी ने उनकी जो माँ थी उन्होंने यह सिखाया था कि तुम्हें अपने बड़े भाई अपने सौतेले भाई कुबेर जैसा बनना है So Ravan grew up with jealousy and envy towards कुबेर तभी उनको कैद कर लिया था तभी उन्होंने कैद नहीं किया उन्होंने उनसे लंका चीन ली रहा कुबेर जो थी वो लंका कुबेर को लंका दी गई थी रूल करने के लिए और कुबेर ने लंका को बढ़ाया उसको प्रॉस्परेस बनाया लोग बोलते हैं कि अरे रावन चलो दूसरों के लिए बुरा होगा अपने लोगों के लिए तो अच्छा था उसने लंका को इतना प्रॉस्परेस और सम्रिद बनाया पर कुबेर ने बनाय था लंका को सम्रिद, कुबेर ने लंका को सोने की लंका बनाय था, और रावन ने बाद में कुबेर को एक मेसेंजर भेजा, कि ये सब अब मेरा है, ये मुझे चाहिए, और कुबेर ने उन्हें बोला कि तुम मेरे छोटे भाई हो, I am ready to share this with you, मैं और रावन ने बोला, मुझे आधा वगेरे कुछ नी चाहिए, मुझे पूरा चाहिए, तो उनके पिता जो विश्ववस है, उन्होंने कुबेर को समझाया कि तुम लंका रावन को दे दो और चले जाओ, तुम हमाल्य बे रहने, उस तरह से रावन को लंका मिली, उसके बा तो उनको इन्विंसिबिलिटी मिल गई, और उन्होंने देवताओं पर आकरमन करने का प्लान किया, तो कुबेर को ये पता चली जब बात, कुबेर ने उनको एक मेसेंजर भीजा दो बारा, और उन्होंने बोला के देवता बहुत रादा स्ट्रॉंग है, और तुमें आया, ये बात सुनके, उसने उस मेसेंजर की गर्दन काड़ी, उसने उस मेसेंजर को अपने कोट में जो उसके राक्षस बेटे हुए थे, उनको दे दिया, और उन्होंने, मतलब ऐसी चीज़े है, वरुन जो मतलब हमें सोचते हुए भी ऐसा डर लगता है, रावन ने उस मेसेंजर को अपने कोटियर्स को दे दिया, खाने के लिए, राक्षस जो थे, तो उन्होंने अपने कोटियर्स को बोला कि उन्होंने मार दिया उसको, और अपने कोटियर्स को बोला कि इसको खतम कर दो, इसको खा जाओ, और उन्होंने गुस्से में आके कुबेर पे जो उसका description है, पूरा उत्तर अमायन में जो description है, बहुत भ्यांका लड़ाई हुई हमालय पे, जिसमें कुबेर, यक्ष और एक तरफ थे और राक्षस और रावन दूसरी तरफ थे, और उस लड़ाई में कुबेर को बहुत बुरी तरह हराया रावन ने, क्योंकि उनके पास बून था, invincibility का, कोई उनको defeat नहीं कर सकता था, और उस time उन्होंने पुष्पक विमान छीना कुबेर से, तो तो पुष्पक विमान कुबेर का था, रावन के पास कहां से आना था वर्ना झाल